और भाई साब अरे वा यार हेलो गाईज मैं हूँ अमित भाई हमारे दिमाग में कभी ना कभी तो जरूर से आ जाता है कि अगर हम पैसे को एक प्रिंटर में स्कैन करके फिर प्रिंट कर लें तो क्या होगा बेसिकलि अगर पैसे की फोटो को भी करने की ट्राय करे तो क्या होगा तो भाई साब आज हम यही चीज ट्राय करने वाले हैं लेकिन एक एक्सपरिमेंट के रूप में और आपको पहले ही बता देना चाहता हूँ कि इस वीडियो का कोई भी परपस जो है नकली नोट या जाली नोट बनाना नहीं है भाई हमारे पास में इन फैक जो नोट है वो भी असली नोट नहीं है यह सिरफ कूपन्स है भारतिय मनोरंजन बैंक और भारतिय चिल्डरन बैंक के क्योंकि भाई पैसे की फोटो को भी करना या इस तरीके का कुछ भी करना एक legally crime है तो आप लोग भी please try मत करना और हमारे पास में इस तरीके के note ही नहीं और भी कई चीजें को printer में डाल करके scan करके print करने की कोशिश करेंगे जैसे कि हमारे पास में भाई साब lays की chips इनको निकाल लेंगे फिर printer पे डालेंगे साथी साथ हमारे पास में crazy ribbon और इससे भी crazy idea तो ये है कि हमारे computer का ये जो keyboard है न इसको ही अगर हम scan करके print कर दे तो क्या होगा तो आज यही test करने वाले हैं फट आप उची शुरू करते हैं और आप लोग इस वीडियो के लिए नीचे जो like का बटन है वो जरू सी दबादो आज का target है भाई सिर्फ और सिर्फ चार लाख likes का जल्दी से कर दो आपके लिए तो छोटी सी बात है दोस्तों notes पे तो बाद में आएंगे शुरू आत करते हैं सबसे पहले Lays की chips के साथ में तो भाई यह जो printer है एक color printer है जो की scan भी करता है, copy भी करता है, print भी करता है तो मैं इसको सबसे पहले खोल लेता हूँ इसके scanner को और भाई Lays की जो chips है उनको फाड करके और इसके उपर डाल देता हूँ और ऐसा कोई नहीं करता होगा भाई ऐसे तो लेकिन यार जो कोई नहीं करता वो ही तो हम करते हैं तो ठीक है, अब मैं कर रहा हूँ यहाँ पर color scan and print मैंने दबाया बटन और यह scanner चालू होगा अरे हाँ हो गया, बहुत बढ़िया और आप लोग देखिए कि यह step by step scan करता है और भाई साब नीचे जो chips है वो print होके भी आ रही है उस तेरी अबे यार कैसी दिख रही है दो paper कैसे आ गए यार तो भाई साब हमारे पास में एक paper तो extra आ गया, कोई बात नहीं लेकिन आप लोग देखो कि chips का जो print है वो बेख़द interesting आया है और मतब जहाँ जहाँ पर chips जो है वो scanner के नीचे वाले part को glass को touch कर रही है, वो part अच्छे से scan हुआ है और उपर का part blur हुआ है दोनों को अगर side by side रखके दिखा हूँ तो आप लोग देखो कि यह original था और यह इसका scanned copy है वही सबसे खास बात यह है कि यह जो photo जिसी चीज दिखरी है यह photo नहीं खिची, यह scan करके फिर print करिए, तो अब इन chips को करते हैं खटता खा भी सकते हैं और दूसरी चीज पर आते हैं नेक्स्ट आइडम हमारे पास में crazy ribbon जो कि भाई, पाट डिवगर हमें यूज होते हैं इसको इस तरीके से हिलाना पड़ता है चलाने से पहले और जब हम इसको दबाते हैं यह actually में packed है जब हम इसको दबाते हैं न तो इसमें देखना ribbon निकलेगा और दूर भाग के जाता है उत्तिरी तो मैं इसको डालूँगा भाई printer के उपर स्कैनर के उपर थोड़ा उपर से उत्तिरी ओहो और मैं कही अपना printer ना खराब कर लूँ तो भाई आप लोग देखो कितना सारा ribbon ही खटा हो गया और यह ठंड़ ठंड़ लग रहा है मुझे काफी बस printer सही सलामत रह जाए हमारे printer देदे तो इसके उपर मैं दबा रहा हूँ color scan and print फिर से और भाई यह क्या रायता फैल यह printer पे अरे scanner शुरू क्यों निवा हो जा भाई हो गया तो भाई साब यह है crazy ribbon का print जो कि कहीं कहीं से greenish है और बाकी पूरा white है और पूरा एक wire जैसा structure बना हुआ है पूरा entangled हो रखा है और यह इस सीज का print है जो कि मुझे नहीं लगता कोई निकालता होगा तो अब बढ़ते अपने next item पे जो की है keyboard तो भाई keyboard को रखता हूँ scanner पे और scan and print करते हैं इसको भी color में और भाई साब क्या बात है keyboard जो है वो print हो गया है paper के उपर and अच्छी बात यह है कि सारी keys हमको clearly दिख रही है इद्दम black color में बिल्कुल pitch black color में यह जो है print हुआ है और थोड़ी जी shining keys के उपर ज़रूर है मतलब समझ में भी आ रहा है कि keys है और उनके उपर number भी लिखा हुए देखो A, S, D, F, G, H, J, K, L सब कुछ बड़ी आसे समझ मारा है थोड़ा-थोड़ा caps lock और shift भी दिख रहे हैं और यह था भाई असली का version आप दोनों में जो है comparison कर सकते हो तो अब बढ़ते है next की तरफ जो कि रख लेते हैं 2000 के लिए जगए नहीं बची एक काम करते हैं सस्ता नो ठलाते हैं और मेंगा रखते हैं ठीक है और इसको बंद कर लेते हैं और इसको scan and color print करते हैं और भाई साब अरे वा यार यहां पर कुछ बाद बनी है देखो कितना मज़ेदार और कितना accurate color निकल के आये हैं यह 200 कूपन वाला जो नोट है उसका color देखो यार भाई इवन 50 वाला भी गजब आया है और 2000 वाला भी और 100 कूपन वाला भी वाई साब यह तो सब से तगड़ा आ गया अरे वा एक बार देखो कितने accurate colors आये हैं इसके अगर मैं असली वाले आपको दिखाऊं तो आप लोग देखो कि इनका colors इनके काफी close है और देखने में एक करके ऊपर है फिर से clear कर देना चाता हूँ यह जो है सिरफ coupons है यह कोई असली note नहीं है आप भी ऐसा कुछ भी try मत करना तो वाई साब आप लोग देखी सकते हो कि क्या interesting results मिलते है note कुछ इस तरीके से print होता है बाकी चीजे हमारे पास में chips हमने print करी और हमने crazy ribbon print किया और सा आपिसाद में keyword भी काफी interesting था तो अगर आपको मजा आया इस unique से experiment में तो इस वीडियो के लिए like का बड़न दबाना बिलकुल मत भूलना सिरफ 4,000,000 likes का target है चैनल को subscribe कर लो ऐसी यह और मस्त मस्त कमाल की वीडियो के लिए तो चलो फिर मिलते हैं लिए वीडियो में तब त